नमस्कार दोस्तों दोस्तों कैसा हो आप? सुबह सुबह उठे हों, आपने अपना फ़ोन चेक किया और आपको फ़ोन चेक करते ही पता चला हो कि आपके अकाउंट से बैलेंस कट गए हैं। देखते ही देखते आपके अकाउंट से दोबारा बैलेंस कट गए हों और आप तुरंत भागते भागते बैंक के पास गए और बैंक जाते ही आपको पता चला कि आपके साथ स्कैम हो गया है। और स्कैम होने के बाद आप पुलिस स्टेशन जाते हैं और ना जाने कितनी सारी चीज़ें करते हैं, लेकिन उसके बाद भी आपका पैसा वापस आने की कोई गारंटी नहीं होती है, क्योंकि दोस्तों स्कैमर्स को पकड़ पाना लगभग लगभग नामुमकिन होता है। इसीलिए भारत सरकार ने इन सब पे सख्त नियम लगाने के लिए कुछ चीज़ों में बदलाव किए हैं, जैसे कि SIM card. SIM card के लिए नए नियम लागू किए हैं दोस्तों। आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में SIM card के नए नियम कौन से हैं, जैसे कि कौन सिम को आप बेच सकता है, कौन सिम को आप खरीद सकता है, सिम खरीदने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी, और उसके बाद अगर किसी का सिम खो जाता है या किसी का सिम ख़राब हो जाता है तो उसको कितने दिनों में सिम प्राप्त होगा, कितने दिनों में सिम चालू होगा, पूरी डेप्थ एनालिटिक्स करते हैं आज के इस वीडियो में। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं उन लोगों की जो सिम बेचते हैं, जिन्हें हम कहते हैं दुकानदार। दुकानदार दोस्तों जो सिम बेचता था पहले तो उसको कोई लाइसेंस लेने की ज़रूरत नहीं होती थी, एक दुकान खोलना था सिंपल और उसको ऑपरेटर से मिलना था और सिम बेच लेना था। लेकिन दोस्तों अब रूल में बदलाव हो गया है। अब जिसको सिम बेचना है उसको पहले एग्रीमेंट कराना पड़ेगा ऑपरेटर, यानी कि ऑपरेटर के साथ और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ। उनको ये वादा करना पड़ेगा कि हाँ मैं कोई गलत काम नहीं करूँगा, नहीं तो वो जैसे ही एग्रीमेंट को ब्रीच करते हैं वैसे ही उनके ऊपर 10 लाख तक का जुर्माना लग जाएगा और जेल की सज़ा भी हो सकती है। तो इसलिए ये नियम जो है सख्त हो चुका है। अब बिना एग्रीमेंट के कोई भी सिम नहीं बेच पाएगा। अब इसके बाद बात करते हैं नंबर दो, यानी कि उपभोक्ता के बारे में। उपभोक्ता जो होता है दोस्तों, वो जो SIM card खरीदता है और उसे यूज़ करता है, यानी हम आप लोग। अब दोस्तों हमारे लिए क्या नियम आए हैं, हम लोग पहले आधार कार्ड अपना लेके जाते थे या कोई भी आइडेंटिटी प्रूफ लेके जाते थे दुकानदार के पास। दुकानदार को हम अपना आधार कार्ड देते थे, आधार कार्ड का फ़ोटो स्टेट वो ले लेता था, उसके बाद वो बायोमेट्रिक तरीके से लेके और बायोमेट्रिक लेके SIM card एक्टिवेट करके देता था। लेकिन दोस्तों अब ऐसा नहीं करना है, आपको सिर्फ आधार कार्ड लेके जाना है और उसका क्यू आर कोड स्कैन करवाना है और उसके बाद आपको सिम प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों हमारे आधार कार्ड में दो तरह की इन्फॉर्मेशन होती है, एक होती है हमारे नाम, पता और डेट ऑफ बर्थ होती है डेमोग्राफिक इन्फॉर्मेशन, और सेकंड इन्फॉर्मेशन जो होती है वो होती है हमारी बायोमेट्रिक इन्फॉर्मेशन, जिसमें हमारे आँख के आयरिस और हमारे फिंगरप्रिंट्स लिए जाते हैं दोस्तों। तो उनको हमें ये देने की ज़रूरत नहीं है, आप केवल हमारे आधार कार्ड का क्यू आर कोड स्कैन करके वो हमें सिम दे पाएंगे। क्योंकि पहले क्या होता था कि दुकानदार हमारा फिंगरप्रिंट ले लेते थे और उससे डुप्लीकेट आधार कार्ड बना लेते थे और कई सारे सिम उस पर एक्टिवेट कर देते थे, जिसके कारण स्कैम होना नॉर्मल हो गया था और ये बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा था। तो इसको रोकने के लिए ये स्टेप उठाया गया है। आपको लगेगा अभी भी आधार कार्ड का क्यू आर कोड लेके आराम से कोई भी स्कैम कर सकता है, लेकिन दोस्तों इसको, इसके लिए मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा कि इसको रोकने के लिए क्या उपाय है। अब बात करते हैं नंबर तीन। दोस्तों अगर आपका सिम खो गया है, ख़राब हो गया है, तो उसके लिए क्या करना है। दोस्तों अगर आपका सिम ख़राब हो गया या खो गया है, उसके लिए आपको नया सिम मिलेगा, लेकिन वो सिम आपके आधार कार्ड यानी कि आपके आइडेंटिटी प्रूफ पे होना चाहिए। आप जो उसे आप नया खरीदते समय जो डॉक्यूमेंट का यूज़ होता था वही डॉक्यूमेंट सिर्फ आपको सिम खो जाने या फिर सिम ख़राब हो जाने पर भी देना होगा। इसलिए दोस्तों आपका सिम आपके नाम पर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और एक आधार कार्ड से, यानी कि आपका एक आइडेंटिटी प्रूफ से, यानी कोई भी हो, या ड्राइविंग लाइसेंस हो आपका, या पहचान पत्र हो, या आधार कार्ड हो, आपकी तीनों डॉक्यूमेंट या कोई भी डॉक्यूमेंट आप लेके जाते हैं तो आपको नौ सिम से ज़्यादा आप नहीं ले पाएंगे। आप नौ सिम एक बार में ले सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं रूल नंबर फोर, कॉर्पोरेट के लिए। जो हमारा कॉर्पोरेट सेक्टर था वो पहले अपने एम्प्लॉय को बल्क में सिम देता था कि लीजिए आप मेरा सिम यूज़ कीजिए, आप अपना सिम मत यूज़ करिए। तो कॉर्पोरेट में लोग कंपनी का सिम लेते थे और उनका सिम यूज़ करते थे, तो कंपनी अपने नाम पर सिम इशू करवा के देती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा दोस्तों, अब जिस एम्प्लॉय को वो सिम दिया जाएगा वो सिम उसके नाम पर होगा, वो सिम उसके नाम पे लिया जाएगा पहले, फिर उस एम्प्लॉय को दिया जाएगा। पहले क्या होता था, बल्क में सिम ले लेती थी कंपनी, चालीस पचास सौ सिम ले लेती थी, उसका एक पैच आता था, उस पैच में उसको इंस्टॉल कर देती थी, जिसके बाद खूब सारे कॉल्स होते थे और स्कैम करना बहुत आसान हो जाता था। लेकिन अब दोस्तों नंबर, अब बात करते हैं नंबर फाइव, जो, जो है कि सरकार का संचार सारथी पोर्टल। इस पोर्टल पे दोस्तों आप जाके बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं अपने सिम से रिलेटेड, जैसे कि आप जाके चेक कर सकते हैं आपके नंबर, आपके आइडेंटिटी प्रूफ पे कितने सिम मौजूद है। उसके बाद आपके साथ कोई बैंकिंग फ्रॉड होता है तो वहाँ पे जाके क्लेम कर सकते हैं, और आपका सिम चोरी हो गया हो तो वहाँ पे जाके कंप्लेन भी कर सकते हैं और आपका सिम वहाँ से तुरंत बंद कर दिया जाएगा। आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, कोई भी एफ I R करवाने की जरूरत नहीं होगी। संचार साथी पोर्टल पे आपको जाना है, अपने आइडेंटिटी प्रूफ का वेरिफिकेशन कराना है, उसके बाद आप जैसे ही क्लेम करेंगे तुरंत आपका सिम बंद कर दिया जाएगा। दोस्तों आपको लगेगा कि ये बहुत ऊपर ऊपर लेवल पे काम होता है, लेकिन दोस्तों नहीं, ये ज़मीनी स्तर पे भी काम किया जा चुका है इस पोर्टल के साथ। लगभग तीन महीने में एक सौ चौदह करोड़ कनेक्शन अभी तक जांचे जा चुके हैं, जिसमें से छाछठ लाख कनेक्शन संदेहजनक पाए गए हैं और दोस्तों उसमें से बावन लाख कनेक्शन को बंद किया जा चुका है संदेहजनक पाने के बाद। और दोस्तों आठ लाख बैंक अकाउंट और वॉलेट्स को भी फ्रीज किया जा चुका है इस पोर्टल पर कंप्लेन करने के बाद। दोस्तों ये था संचार साथी पोर्टल के बेनिफिट्स। आप कभी भी अगर आपको टाइम मिले तो आप एक बार संचार साथी पोर्टल पे जाके अच्छे से जांच पड़ताल लें कौन सा मेनू कहाँ है, कौन कैसे है, क्योंकि कभी भी किसी के साथ कोई भी दुर्घटना हो सकती है, तब आपको पता रहेगा, आप तुरंत जाकर वहाँ पे कंप्लेन करके ये चीज़ को होने से रोक सकते हैं, आपके साथ कोई भी स्कैम होने से रोक सकते हैं दोस्तों। और आप वहाँ पे जाके चेक भी कर सकते हैं कि आपके आईडी पे कितने इस समय सिम कार्ड चल रहे हैं दोस्तों। और दोस्तों मैं एक बात और बताना चाहूँगा, अगर आपका सिम बंद होने के कगार पे आ गया है, आपने काफ़ी दिनों से रिचार्ज नहीं कराया है, तो उसमें रिचार्ज करवा लीजिए। अगर आपका सिम आपके अकाउंट नंबर में ऐड है, आपका उससे व्हाट्सअप चलता है, वो आपका पर्सनल सिम है, तो उसको बचा लीजिए। क्योंकि दोस्तों अगर आप इसको यूज़ नहीं करेंगे, अगर वो बंद हो जाता है तो तीन महीने बाद किसी भी कंपनी को हक होगा वो किसी भी अनदर पर्सन को वो सिम अलॉट कर सकती है। तो उसके बाद आपको पास कोई रास्ता नहीं बचेगा सिवाय उस सिम को आपको जाके बैंक से हटवाना पड़ेगा, फिर नया सिम उसमें ऐड करवाना पड़ेगा, और भी आधार कार्ड से आपको हटवाना पड़ेगा, वहाँ पर नया सिम, नया नंबर ऐड करना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों पहले से ही इसलिए सचेत रहिए। तो दोस्तों ये थी वीडियो। दोस्तों इस वीडियो में गुड टू नो इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपको देना चाहूँगा, मुझे बाद में पता चली, इसको मैंने स्टार्टिंग में नहीं एड किया कि एक ई सिम चल गया है दोस्तों। ई सिम क्या हो गया है कि अभी अभी एंड्रॉयड मोबाइल में ई सिम नहीं आ रहा है, लेकिन एप्पल के मोबाइल में ई सिम आने लगा। ई सिम क्या है दोस्तों, अब आपको सिम कार्ड जो ट्रे होता है वो लगाने की जरूरत नहीं दोस्तों, मतलब सिम कार्ड आप मोबाइल में नहीं लगेगा, सिम कार्ड इनबिल्ड आएगा मोबाइल में। सिर्फ क्या होगा, आपको एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, जैसे आपको एयरटेल का सिम यूज़ करना है, एयरटेल का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया आपने और एयरटेल का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते ही आपको एयरटेल का नेटवर्क आने लगेगा। आपको jio का सिम इस्तेमाल करना है, आपका सॉफ्टवेयर डाउनलोड करिए और jio का नेटवर्क यूज़ करना स्टार्ट कर दीजिए। ऐसा नहीं दोस्तों कि कोई कभी भी कुछ भी डाउनलोड करके आप यूज़ कर सकते हैं, आपको उसके लिए परमिशन लेनी पड़ेगी। जैसे मेरा नंबर है, आप मैंने इसको ई सिम में पोर्ट करा लिया है तो मैं अब ई सिम वहाँ से आराम से यूज़ कर पाऊँगा दोस्तों। इससे क्या होगा दोस्तों, सिम जो है इनबिल्ड होगी फ़ोन में, अगर फ़ोन गया आपका तो हर तरीके से गया, आपका कोई भी फ़ोन यूज़ नहीं कर पाएगा। आप पूरी तरीके से उसको बचा सकते हैं और उसको तुरंत ब्लॉक करा सकते हैं दोस्तों। दोस्तों ये थी आज की वीडियो, आई होप कि आपको वीडियो समझ में आई होगी। अगर अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ लाइक ठोकिएगा और comment करना ना भूलिएगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।